अरे सर ये क्या आपका फुल चार्ज E rickshaw सिर्फ दो घंटा चलता है? अगर आपका जवाब हाँ है तो आज की ये जो वीडियो है ना ये बिल्कुल आपके लिए है।
जब E rickshaw पुराना हो जाता है तब e rickshaw पे एक ही प्रॉब्लम ज़्यादातर आने लगता है, वो है e rickshaw का माइलेज। अगर आपके e rickshaw पे भी माइलेज का प्रॉब्लम है तो फिर आज की ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए है। आज की इस वीडियो को कंप्लीट ज़रूर वॉच कीजिए। मैं आप सबको बता दूं, ये जो माइलेज का प्रॉब्लम आता है ना e rickshaw पे, ये प्रॉब्लम ज़्यादातर बैटरी के वजह से आता है। इसीलिए आज की इस video पे मैं आप लोगों को E rickshaw battery को चेक करना सिखाने वाला हूँ तीन तरीके से। आज की इस वीडियो को आप ज़रूर कंप्लीट वॉच कीजिए, क्योंकि आज की इस video पे मैं आप लोगों को फुल डिटेल्स के साथ battery check करना सिखाने वाला हूँ और बैटरी ख़राब होने से किस तरीके से आपको पता चल जाएगा वो भी मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गोपाल। आज की इस वीडियो को शुरू करने से पहले हम आप सभी को एक ही बात बोलेंगे कि आप अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, बगल में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करके ऑल पे सिलेक्ट करना ना भूलें, क्योंकि इससे भी अच्छा अच्छा वीडियो हम आगे भी लाते रहेंगे। सो चलिए शुरू करते हैं।
तो यहाँ पे आप हमारे सामने देख सकते हैं E rickshaw का battery E rickshaw पे लगा हुआ है और अभी हम सबसे पहले multimeter के ज़रिए वोल्टेज को चेक करेंगे कि ये बैटरी में वोल्टेज कितना है। एक ही बैटरी को चेक करेंगे और बताएंगे कि ये बैटरी हमारा सही है या फिर ख़राब हो चुका है। तो सबसे पहले हमें ये डिजिटल multimeter को डीसी वोल्ट पे सेट करना है। जैसे कि हम 12 वोल्ट का एक बैटरी को चेक करेंगे, उसके लिए हम ये मीटर को 20 पे सेट किया हूँ डीसी वोल्ट पे। अभी ये जो हमारे हाथ में multimeter का प्रॉग है, नेगेटिव एंड पॉजिटिव, इसको हम बैटरी के पुल में टच करेंगे और उसके बाद देखेंगे कि ये बैटरी से वोल्टेज कितना आ रहा है। तो आप लोग देख सकते हैं ये जो हमारा बैटरी है, इस बैटरी से वोल्टेज आ रहा है 9.14 वोल्ट। अभी हम लोग बैटरी टेस्टर के ज़रिए बैटरी को चेक करेंगे। इसे load machine भी बोला जाता है कि ये बैटरी लोड लेने के बाद कितना वोल्ट दिखाता है, उसी हिसाब से हमको पता चल जाएगा कि ये बैटरी ख़राब है या फिर सही है। तो चलिए load machine के ज़रिए एक बार बैटरी को चेक कर लेते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं जैसे ही हम लोग load machine को बैटरी के साथ जोड़ा हूँ और यहाँ पे वोल्टेज शो हो रहा है 8.8990 ऐसा वोल्टेज शो हो रहा है। यहाँ पे अब बैटरी के साथ कनेक्ट किया हुआ है हमारा load machine, आप देख सकते हैं। और एक बार इसका वोल्टेज को मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ, 8.89 वोल्ट। तो चलिए अभी इस बटन को दबाते हैं। जैसे ही हम लोग लोड देने के लिए इसको प्रेस करते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा load machine है वो लोड नहीं ले पा रहा है।
और इसका मतलब है ये जो बैटरी है ना ये बिल्कुल ख़राब है। तो चलिए अभी हम लोग hydrometer के ज़रिए देखेंगे कि ये बैटरी में कौन सा सेल ख़राब हो चुका है। तो ये जो हमारे हाथ में है ना यही है hydrometer, और इस hydrometer के ज़रिए हम लोग बैटरी का सेल को चेक करेंगे कि ये बैटरी में कौन सा सेल ख़राब हो चुका है। जैसे कि आप सभी को पता है कि एक बैटरी में छः सेल होता है और छः सेल में से हम लोग पांच सेल को चेक किया और पांच सेल हमारा बिल्कुल सही आ रहा था। जैसे ही लास्ट यानी छः नंबर सेल को चेक किया और हमारा जो सेल है ना वो ख़राब दिखा रहा है hydrometer. और हम लोग अभी दोबारा चेक करेंगे hydrometer के ज़रिए। तो चलिए और एक बार देख लेते हैं कि ये सेल हमारा ख़राब है या फिर सही है। तो आप लोग देख सकते हैं ये जो सेल है ना ये बिल्कुल ख़राब हो चुका है, जिसके वजह से ये e rickshaw पे माइलेज कम मिल रहा था। ये बैटरी को हम लोग जैसे ही चेंज कर देंगे और हमारे e rickshaw पे जो माइलेज का प्रॉब्लम है वो बिल्कुल सॉल्व हो जाएगा।